नमस्कार सभी को स्वागत है आप सब का हमारे यूट्यूब चैनल पे तो अब हम राजस्थानी पैंटिंग का अगला पैंट जो की है चोगन प्लेयर्स उसे देखने जा रहे है ठीक है चोगन प्लेयर्स के जो पेंटर है दैट इस दना मीडियम वही था वाटर कलर और किस पे पेपर पे इसके जो सिरका था या निकी 18th century में लिया गया सब एस्कूल कौन सा था इसका जोधुपूर ठीक है टेकनीक कौन सा यूज हुआ टेमपरा और कलेक्शन कहां पे मिलेगी य प्लेंग पोलो और चोगन यानि कि इस पेंटिंग का नाम चोगन इसलिए बढ़ा क्योंकि इस पेंटिंग में 6 प्रिंसेज क्या कर रहे थे आपस में पोलो और चोगन नाम का गेम खेल ले थे यहां पे जो दिखाया गया है ठीक है all the six princes have been shown riding on their equivalent horse of white यानि कि इनके सब के इसने भी 6 princes से सब white horse पे सवार थे घुरसवारी कर रहे थे ठीक है कुछ इसमें से blue पे भी थे कुछ इसमें से deep gray color पे भी थे और एक जो था royal purple पे भी दिखाया गया है यानि कि एक कि इस पे था white एक है royal purple एक है आपका blue और एक है deep gray ओके they have been adorned with jewels covering the head with excellent adornment in different countences क्या रहे कि जितने भी princess है अपने head पे क्या कर रखे है अलग-अलग मुकट जो होता है basically jewelry से cover वो पहन रखा इन्होंने अपने heads पे ठीक है अलग-अलग ornaments पहन रखे है they mounted on their horses moving into different directions इनकी जो horse है इनकी horse की जो खास बात है यह ऐसा नहीं कि एक direction में यह सब opposite direction में दिखाया है अगर देखा तो यहां पे देखे अलग-अलग horse जो है अलग-अलग opposite direction में है लेकिन खेल रहे हैं क्या अपने horse के direction के बिल्कुल opposite चलिया आगे इसके बाद कहा रहा है कि I'm trying to take the red color ball into their own control with their sticks horse अलग है लेकिन इस अपने stick की help से जो red color की जो ball है उसको अपने control में करना चाहते है in the front part of the background grass has been shown in particular shape इसका इनके front part में देखे हैं तो देखें यहां पे क्या है grass sow किया गया है ठीक है okay जो अलग-अलग shapes के है with a mixture of green blue and yellow color इनके जो grass है किस-किस color के है yellow है कुछ green है कुछ blue is color के है okay while the hind part has been given in the prescription of grass of a field लेकिन जो इसका hind part है बिसका जो क्या है given जो grass field है उसका prescription में दिया गया है in the upper part of the painting has been don't calligraphic work जो upper part है यहाँ पे इसमें क्या लिखा हो गया है don't आप देखे don't calligraphic work में upper part जो है उसका लिखा गया है यानि कि उसमें थोड़ा सा upper part में don't calligraphic work किया गया है ठीक है okay तो यह थी आपकी painting याद रखने वाली बात क्या है main यह है आपका कुछ इसके description यानि कि कौन से game खेल रहे थे कौन से color के horses थे इनकी पहनावे किस पर कार के थे इस painting का आप देखे तो work कौन सा था calligraphic okay और इसमें इनके जो sticks थे वो किस इस पर control कर रहे थे तो वही basically आपका red color का जो ball था उसको अपने control में लेनी की कोशिस कर रहे थे जैकि horse इनके opposite direction में थे accent यह था आपका painting मिलते हैं अगली painting में okay तो thank you so much for watching this